दो टीनीजर एक दूसरी के पैर में पढ़ते हैं जब लड़के की डाक साइड बाहर निकलती है तो सब कुछ प्रावल्लम आता है वो लड़की के साथ अपसेस्ट हो चुका था हेलो फ्रेंड्स आज के हमारे मूवी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चातो आप कोई वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत ही सपोर्ट मिलता है अब बीना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारी main character जिसका नाम है निकोल के इंट्रोडूस होती है निकोल अबने फादर अबनी स्टेप मदर और स्टेप ब्रदर के साथ रहती है निकोल के फादर का नाम है स्टीव और उसके step brother का नाम है Toby Nicole जब school जाती है तो उसके father notice करते है कि Nicole ने क्या पहना है यह उन्हें पसंद नहीं आया था तो उसे वो टोकते है पर Nicole उनकी बात मानने नहीं वाली Toby यह Steve का step son है यह दोनों एक दूसरे के साथ इंटा यह दोनों एक दूसरे के साथ इतना comfortable नहीं थे पर आज first time Toby स्टीव को father बुलाता है स्टीव को भी अच्छा रगता है वो Toby को school तक right दे देता है Nicole school में अपने friend Margo से मिलती है Margo को थोड़े time में बार में जाना था तो Nicole को भी लेकर आई actual में Margo को एक आदमी पसंद आया है उसे देखने के लिए ही वो गई हुई थी यहाँ पर हम हमारा और एक main character देख सकते है जिसका नाह में डेविड Nicole जब डेविड को notice करती है तो उसे वो अच्छा लगता है एक party होने वाली थी तो इस बार में इस party के flyers distribute किये जा रहे थे एक flyer डेविड को भी मिला जब party का दीन आता है तो महारों को इसी party के बारे में Nicole से पुछती है पुछती है क्या उसके साथ चले ही कि Nicole को अपनी family के साथ आज एक concert पर जाना पड़ेगा तो इसके लिए उसे मना कर देती है बाद में Nicole फिर से अपने फादर से बात करती है कहती है जिस concert में हम जाने वाले है मैं already वो देख चुकी हूँ मुझे फिर से क्यों जाना पड़ेगा फादर कहती है कि तब तुम सिर्फ past साल की थी तुमें कुछ याद भी नहीं होगा Nicole कहती है मुझे सब कुछ चीज़े याद रहती है मैं आपकी तरह past block नहीं करती है Nicole के फादर ने उसकी मदर को छोड़ दिया था इसके वारे में यहाँ यह बात हो रही थी फादर Nicole को समझाते है कि as a family हम सब लोग जाएंगे मजे करेंगे यह अच्छा दिन होगा फादर effort लेना चाहते है यह Nicole को भी अच्छा लगता है और इसके लिए वो हा कहती है गरपस ट्यू को अपने office से call आया यह उसे पता चला एक project पर उसे और भी काम करना पड़ेगा आज जो concert पर जाने वाले थे यह cancel हो जाता है यह बात अकर जब वो family से कहता है तो सब लोग upset है क्योंकि हमेशा वो अपने काम में ही लगा रहता है Nicole भी इस पर बहुत ही ज़ादा गुसा हो गई थी तो directly Margo को call लगाती है कहती है आज रात हम party के लिए जाएंगे रात में party में पहुँचे और Margo को जो आदमी पसंद था उसके साथ busy होके यही पर Nicole को डेविड अप्रोच करता है उससे पुछता है कि तुम dance नहीं करें Nicole कहती है कि तुम ही तो नहीं करें इसके बाद एक दूसरे के साथ dance करने लगते है चानक से थोड़ी देर में इस party को burn करने के लिए वहाँ पुलिस आ गया पुलिस से भागते भागते है यह दोनों रूप टॉफ पर आते है Nicole Margo का wait कर रही थी और Margo एक अलग रास्ते से यहाँ से चली गई सही से बनाया नहीं गया इसमें इस गाड़ी का कोई भी fault नहीं है कि ऐसे ही पड़ी हुई थी तो मुझे बुरा लगा Nicole को David की thinking अच्छी लगती है इसके बाद यह अलग-अलग चीजों के बारे में बात कर रहे थे Nicole कहती है जब मैं 9 येस की थी तबी मेरे फादर ने मेरी मदर को छोड़ दिया था मेरी मदर हमेशा बहुती डिस्टब रहती थी वो फिर डेविड को उसके parents के बारे में पुछती है डेविड कहता है कि वो ज़रा दूर रहते है पर हमेशा मैं उन्हें call करता रहता हूँ वो एक perfect couple है उनमें कभी भी किसी serious चीज़ को लेकर fight नहीं होती है निकोल फिर डेविड को देखकर अजिब साहसती है तो डेविड उसे पूछता है कि ये क्या था वो गहती है जब मैंने तुमें first time देखा तो मुझे तुम बहुत ही अलग लगे थे एक्च्वल में तुम बहुत ही sweet हो डेविड भी गहता है ये तुम बहुत ही beautiful हो उसे इतने अच्छी लगी कि उसे लगता है कि कोई भी चीज इतनी सही हो नहीं सकते उसमें कुछ ना कुछ तो गड़बड होगी है निकोल भी admit करती है ये मुझे में थोड़े से flaws है जो तुमें वक्त के साथ पता चलेंगे ये दोनों करीब आ गए और एक दूसरे को kiss कर रहे थे डेविड निकोल के साथ intimate होना चाहता था पर निकोल उसे रोक लेती है वो wait करना चाहती है कहती है ये ही मेरा fault है देविड कहता है तुम्हारे इस decision को मैं respect करता हो और admire भी उसके लिए wait करेगा निकोल को जल्दी कह जाना था देविड उसकी watch लेकर इसे half hour पीछे कर देता है कहता है कि अब तुम्हें time के बारे में worry करने की कोई भी जरूरत नहीं है जब वो घर पर आई तो लेट हो चुकी थी निकोल की step mother जिसका नामे लॉरा उस पर बहुत ही गुस्सा थी तो कहती है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत ही worried थी निकोल बहाना बनाती है कि उसका watch खराब हो गया था यह अबर लॉरा निकोल को एक गटिया जीज बुला दिये जब स्टीव को एक बात पता चली तो गर के काम करने की उसे सजा देते है निकोल बता देती है यह लॉरा ने मुझे बहुत ही बुरा बुला था रात में जब स्टीव और लॉरा एक साथ थे तो लॉरा कहती है तुमने उसे बहुत ही जादा छूट देखर रखी है अगर वो फिर से ऐसा कुछ करती है तो तुमें उसे स्टिकली कुछ सजा देनी चाहिए स्टिकली कहता है तुमने उसे जो कहा ये भी बहुत ही गलत था निकोल और डेविड अब एक दुसरे से रेगुलरली मिलने लग जाते है डेविड कहता है मुझे तुमारी फैमिली से मिलना है ये सुनकर निकोल को भी अच्छा लगा इसके बाद डेविड इंसफ से मिला इनक दुन्टे दुन्टे डेविड भी उसके पास आया स्टिव पुछता है इलाइफ किस तरह से चल रही है डेविड कहता है इलाइफ के बारे में तो मुझे ज़्यादा आपको पता होगा इनके बात्चे चल रही थी तभी यहां मार्गो आई मार्गो डेविड के सामने ही स् उमरी पार्टी में आना चाहिए, ये सब देखकर डेविड एंजॉइ कर रहा था, तो स्टीव को ये सब बहुत ही अजीब लगा, रात में डेविड और निकोल एक रोलर कोस्टर में आते हैं, इस रोलर कोस्टर पे ही डेविड निकोल को प्लीज करता है, जब डेविड स्ट स्टीव की रूम में था तो स्टीव का क्लॉक भी उसने हाफ अवर पीछे कर दिया था इस वज़े से स्टीव अपना बहुत इंपोर्टन काम टाइम पर खतम नहीं कर पाया अब यह सही से कंप्लीट करने के लिए उसे सीटी में जाना पड़ेगा एक कुछ दिनों की बात है तो लॉरा से कहता है तुम में मेरे साथ चल सकती हो लॉरा भी आजकल सब कामों से frustrated थी तो एक holiday हो जाएगा वो भी इसके लिए माज जाती है अब घर पर निकोल और उसका प्रद यह दोनों अकेली ही है राद में निकोल डेविड को क्वाल लगाती है कहती है मेरे parents एक दू combination उसे दे दिया डेविड रात में निकोल के पास आकर उसके साथ intimate हो जाता है इसके बाद next day जब निकोल स्कूल में थी तो अपने एक friend से बात कर रही थी डेविड उसे pick up करने के लिए उसे इस बात पर गुसा आ गया और वो निकोल के friend को बहुत मारता है निकोल उसे रोकन इसे ठीक करने के लिए वो लॉरा से help लेती है लॉरा उसे पूछती है कि हुआ क्या निकोल कहती है जब basketball की practice चल रही थी तो बॉल मुझे लग गया next day जब निकोल स्कूल में आई तो उसके locker में डेविड ने एक लेटर छोड़ा था इसमें लिका है कि वो बहुत ही sorry है जो इसमें डाल दिये रात में निकोल अपने room में रो रही थी तो लॉरा और स्टीव इससे ज़रा परिशान हो जाते है निकोल से बात करने के लिए लॉरा गये निकोल ने उसे जो भी हुआ यह सब कुछ बता दिया बाहर से ही स्टीव यह सब सुन रहा था वो निकोल से निकोल गहती है ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे पास मेरी खुद की लाइफ है जिसे मैं जी रही हूँ यही बेडरूम में डेविड जब निकोल के साथ इंटिमेट हुआ था तो उसका प्रोटेक्शन पड़ा हुआ था यह स्टीव नोटीस कर लेता है स्टीव कहता है कि आज से तुम किसको डेट करोगी किसको नहीं इस सब डिसिजन मेरा होगा वो निकोल को रात में घर से बहार जाने में भी रिस्टिक कर देता है निकोल जब मारको के घर पर थी तब ही डेविड वहा आया वो उसे सौरी कहता है मैंने जो भी किया मैं तुमारे लिए केर करता हूँ इसी वज़े से किया था मुझे लगा कि वो लटका तुम्हें छेड रहा है अगर तुमें किसे ने हट करने की कोशिश की तुम्हें उसे मार डालूँगा मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हो हम दोनों को एक दूसरी की केर लेनी चाहिए उसे फिर से सौरी कहता है इसके ब डेविड फिर से निकोल की लाइफ में है ये स्टिव को थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता उसने फिर डेविड के बारे में इन्विस्टिकेशन करना स्टार्ट किया उसे पता चला कि डेविड एक औरफन है मुवे में डेविड ने निकोल को कहा था कि उसकी फैमिली बहुत ही खुश है ये उसने जोट कहा था ये सब बात स्टिव लॉरा से कहता है कहता है कि कुछ ना कुछ तो डेविड में गड़बड है लॉरा कहती है इसायद उसका बच्चपन हैपी नहीं था इसलिए जोट बोल रहा था डेविड जब फॉस्टर केर से निकला तब उसके बाद उसका कोई भी रेकॉर्ड नहीं है एक क्रिमिनल की तरह इसके बाद स्टिव डेविड से बात करता है कहता है मेरे डॉर्टर से तुम दूर रहना वरना अच्छा नहीं होगा डेविड कहता है कि मुझे लगा था कि तुम में कुछ भी दम नहीं है बए तुम जो कह रहे हो यह नहीं हो सकता जब निकॉल को तुमारी जरुरत थे तो तुम उसके लाइफ में नहीं थे मैं हमेशा उसका साथ दोंगा तुम रिलाक्स करो हम प्रैक्टिकली अफ फैमिली ही है स्टीव इससे और भी ज़्यादा गुस्सा हो गया स्टीव के जाने के बाद डेविड अपने आपको ही जोर जोर से मारने लगता है इसके बाद स्टीव एक लॉयर के बास आया था पुझाता है कि डेविड और निकोल एक दूसरे से ना मिले परिलीगली इंपॉसिबल है रात में जब निकोल घर पर आई तो स्टीव से वो बहुत ही गुस्सा है एक्च्वल में डेविड ने उसे कहा कि स्टीव ने मुझे बहुत मारा उसने अपने आपको मारा था और जूट के दिया था निकोल अपने फादर से कहती है कि मैंने आपके सब रिस्पेक्ट अब खो दिया है वो गुस्से गुस्से में ही डेविड के साथ बाहर चिली गई ये दोनों हैंग आउट कर रहे थे तो डेविड निकोल से कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हूँ निकोल भी कहती है कि हमें कोई भी जुदा नहीं कर सकता डेविड निकोल को इन्वाइट कर रहा था कि चोलो मेरे घर पर एक पार्टी है पर निकोल कहती है ये मुझे घर जाने में लेट हो जाएगा उसके फादर वरी करेंगे और ये वो नहीं चाहते निकोल फिर अपने घर तक तो आए पर उसने अपना माइंड चेंज कर दिया वो डारेक्ली डेविड के पार्टी में बहुच जाती है यहाँ पर वो नुटिस करती है कि मारगो को डेविड लेकर जा रहा है उसे ले जाकर उसके साथ इंटिमेट हो गया निकोल यह देखकर बहुत ही जादा हर्ट हो गए वो घर आई उसने अपने फादर को बताया कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मेरी वज़े से आपको इतनी सारी तकलिफ हुए है अब डेविड और निकोल की बीच में सब कुछ खतम हो गया है तो फादर को भी अच्छा लगता है वो फिर निकोल के पास आये उसे कहता है कि जो दर्द तो महसूस कर रही हो यह पास हो जाएगा इस दिन जब निकोल स्कूल में थी तो डेविड से कुछ भी बात नहीं करना चाहती थी डेविड उसे बात करने के लिए फोर्स करता है तो निकोल का फ्रेंड उसका नामे गैरी यह डेविड को रोक लेता है डेविड भी फिर वहाँ से चला गया इविणिंग में निकोल की फ्रेंड मारगो उसे मिलने के लिए आई पर निकोल उससे कुछ भी बात नहीं करना चाहती मारगो उससे पुछती है कि हुआ क्या निकोल ने जो देखा वो इसके बारे में उसे बता देती है मारगो को बहुत भुरा लगता है पीछा करता है उसे रोक कर बोचता है कि तुमने निकोल से कहा क्या मारगो कहती है कि उसे हमारे बारे में पता चल चुका है वो मारगो को धम की देता है कहता है उसे तुम सही से समझा वरना में तुम्हें मार डालूँगा रात में डेविड फिर से निकोल के घर पर आया स्टीव ने डोर खोला तो उससे हो कहता है कि हम दोना में एक misunderstanding हुई है मुझे आप सबसे sorry कहना है स्टीव उसे अंदर नहीं आने देता डेविड निकोल से अपसेस्ट हो गया था तो अपने body पर tattoo बनवाता है जिसमें लिखा है कि वो सिर्फ निकोल का है हमेशा के लिए स्कूल में निकोल को उसका friend Gary प्रोटेक करता है तो इससे डेविड को बहुत ही गुस्सा आया था स्कूल खतम होने के बाद Gary जब घर पर जा रहा था तो डेविड उसके पीछे आया डेविड उसके गयता है मुझे हमेशा अलग-अलग foster home में रखा जाता था मैं वहाग की wall break करकर वहाँ से हमेशा निकलता आया हूँ मुझे जो चाहिए होता है उसके बीच में जो भी आता है इसे मैं तोर देता हूँ कैरी से डर गया और भागने की कुशिश करता है डेविड उसे पकड़ कर मार डालता है नेक सिन में हम देखते है कि स्टीव अपना काम खतम करकर जब पार्किंग में आया तो उसकी गाड़ी को डेविड ने तोट डाला था अब डेविड फाइलन्ड हो चुका है तो सब फैमिली को वान करने के लिए स्टीव उन्हें मैसेज करता है पर ये सब बहार थे निकोल एक शॉपिंग मॉल में थी जब वो वाश्रोम में आयी तब ही डेविड उसके पास आ जाता है उसे कहता है कि हम दोनों में जो है ये बहुत यूनीक है सब लोग हमें जुदा करने की कोशिश कर रहे है ये हमें होने नहीं दे सकता ये कहे कर वहाँ से ओ चला गया निकोल बहुत ही ज़ादा डर गई थी स्टीव बहुत ही वरीड था तो वह डिवीड के घर में पोच्चता है यहाँ पर वह नोटिस करता है कि डिवीड के पास निकोल की कुछ चीज़े है इसमें निकोल की इनर वेर भी थे तो बहुत ही ज़ादा गुसा हो गया डिवीड का सब घर वो तैसनेस करने लगता है थोड़ी देर में डिवीड और उसके फ्रेंड घर पर आया उनके घर का हाल देखकर यह सब गुसा हो गया डिवीड का एक फ्रेंड कहता है जिसने भी एक किया मैं उसे मार डालूँगा डिवीड कहता है कि आज रात हम चलेंगे रात में निकोल की घर पर मारगो आती है वो गहती है कि गैरी की बॉड़ी उने मिली वो बहुत ही डर चुकी थी स्टीव को पता था कि डिवीड कुछना कुछ तो करने ही वाला है इस वाज़े से पुलिस को कॉल करकर वोन करने की कोशिश करता है पर उसे वो इगनोर कर देते है थोड़ी ही देर में डिवीड अपने सब फ्रेंड्स के साथ इनने मारने के लिए घर पहुचा निकोल का डॉग था जिसकी लाश वो घर में फिक देते है सब बहुत ही डर गए उन्हेंने पुलिस को कॉल करने की कोशिश की पर बहार से डिवीड और उसके फ्रेंड्स ने सब टेलीफोन लाइन्स कट कर दिये है स्टिव स्मार्ट था तो उसने घर को बहुत ज़्यादा सीक्यूरिटी रखी है घर की क्लासेस कोई जल्दी से तोड नहीं सकता सब डोर्स को भी सिक्यूरिटी लॉक थे तो निकोल कहती है कि डिवीड के पास सिक्यूरिटी लॉक का कोड है स्टिव जल्दी से जाता है और इस डोर को अंदर से पैक कर लेता है इन्हें कोई स्पॉर्ट ना कर सके इसलिए घर के लाइड भी इन्होंने बन कर दिये है मारगो निकोल और इसका ब्रदर ये सब बेडरूम में थे वहाँ पर कोई उपर जड़ कर आ रहा था तो निकोल उसे भी नीची किरा देती है जो भी लोग घर में अंदर आने की कोशिश कर रहे थे स्टिव इन सब से नहीं पढ़ता है इनके घर से बहुत ही दूर एक सेकुरिटी पोस्ट है घर में अंदर आ था तो निकोल टॉच लेकर सिगनल दे रही थी वहाँ का पुलिस नूटिस करता है और देखने के लिए वहाँ पहुच आता है वो जब वहाँ पहुचा तो उसे हैंडल करने के लिए डेविड वहाँ आया वो समझ चुका था कि डेविड कुछ न कुछ तो गडबड कर रहा है अब यह पुलिस ओफिसर सब को अरेस्ट कर रहा था स्टीव भी बाहर आया सब चीजों के बारे में इस पुलिस ओफिसर को बता रहा था तब यह अचानक से डेविड के फ्रेंड ने इस पुलिस ओफिसर को मार डाला डेविड और उसके फ्रेंड फ्रेंड फिस्टीव पर गन लगाते हैं कहते हैं कि हमें घर में लेकर चलो लॉरा भी घर का डोर ओपन कर देती है निकोल को रियालाइस होता है कि गाड़ी में एक सेलफ़ोन है जहां से पुलिस को कॉल कर सकते है इस बेडरूम से सिर्फ उसका ब्रदर निकल सकता है ब्रदर गाड़ी में पहुच्ट हो जाता है पर उसने गाड़ी पर फायर किया पर निकोल का प्रदर गाड़ी स्टार्ट करकर उसे कुचल लेता है उसने फिर पुलिस को कॉल किया यह जो सब कुछ हो रहा था तब डेविड ने स्टीव और लॉरा को बान दिया था डेविड का फ्रेंड है निकोल के घर में गुज गया व डेविड निकोल के फादर को मारने वाला था तब डेविड निकोल एक वुडन स्टेक लेकर इससे उस पर वार कर देती है अब डेविड निकोल को हर्ट करने वाला था तब स्टीव उसे पकड़ता है और उपर से नीचे गिरा देता है इससे डेविड की डेथ हो गये इसक उनका सुना ही नहीं जब डेविड ने सब लाइन्स क्रोस कर दिये तो इन पर बहुत भारी पड़ा फाइनली स्टीव ने अपनी डॉटर को प्रोटेक किया इसी तरीके से इस मुवी की एंडिंग हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो क का खेल रखिया